आज हम Central Bank के functions को discuss करने वाले, इसके अलावा Central Bank जरूरी क्यों है, इस से related और important facts उन सबको भी देखेंगे, जो exam point of view से important हो सकते हैं. तो सबसे पहली बात अगर हम देखें, Central Bank जो होता है, हर country में होता है हम जानते हैं, और Central Bank बहुत important role play करता है, किसी भी country के monetary system को देखने के लिए, जो भी mothering विवस्ता है किसी country की, वो काफी हद तक उस देश के केंद्रे bank पर depend करता है, कि वो किस तरह से चीतों को manage करते हैं, तो यह बहुत important है, तो इस तरह से हर country के अंदर एक Central Bank होगा, नाम कुछ भी हो सकता है, सब country का लग-लग होता है, हमारे country में हम RBI बुलाते हैं, तो हर country के अंदर एक तो Central Bank होगा, उसके बाद इसके नीचे या इसके अंदर बहुत सारे और banks होते हैं, जिसे हम commercial bank कहते हैं, वाने commercial bank क्या होता है, commercial bank जो वाने जीक bank है, वहाँ पर क्या होगा, जब लोगों ने अपने deposits जमा कराए, इनके पास मानलो इतना total deposit आ गया, अब इस total deposit को तो ये loan के form में नहीं दे सकते, इस total deposit का थोड़ा सा portion इनको side पर रखना पड़ता है, जिसको ये loan के form में नहीं दे सकते, ज SLR वो वाला portion है, deposits का, जो commercial bank को अपने पास में रखना पड़ता है, कि कल को अगर कोई पैसा निकालने आए, तो वो इसको दे पाए, CRR वो वाला percentage है, जो इनको RBI के पास में रखना पड़ता है, तो अब क्या हुआ, इतना ये रखना है अपने पास में, SLR वाला अपने पा इशा ये सोच के रखा जाता है, ताकि अगर लोग विड्ला करने आएं, तो वो demand पूरी हो सके, पर अगर कभी कोई ऐसा condition हुआ, जब जितना SLR रखा गया था, वो sufficient नहीं है, तो उस condition में RBI इनको rescue करने आ जाएगा, RBI इनको funds दे देगा, तो RBI क्राइसिस के टाइम पे commercial bank को help करता है, इसके अलावा भी इसके बहुत सारे functions है, अब इसको बारी बारी देखते हैं, और इसके अलावा एक दो चीजें और जो हमको देखनी चाहिए, वो ये है, इंडिया का जो Central Bank है, हमने जान लिया, उसको हम RBI कहते हैं, Reserve Bank of India कहते हैं, अब ये जो bank बना था, ये RBI Act 1934 के थुरू 1935 में बना था, Act था 1934, Reserve Bank of India Act 1934, और ये setup किया गया था 1935 में, तो ये चीज़ है और ये important है, अब हम इसके functions को देखते हैं, ये क्या-क्या function करता है, तो major function हम बोलें, जो ये सारे काम है, वो सब काम भी वो क्यों कर रहा है, ताकि देश के अंदर economic या financial stability बनी रहे, देश में स्थिर्था बनी रहे, वितियत और पे स्थिर्था बनी रहे, अब इसका पहला function है, कि ये note छापने का काम करता है, ये notes को छापता है, और ये इसका बहुत important function है, इस काम में इसकी monopoly है, इसको एक अथिकार है, नोट्स इंडिया की बात करें, तो इंडिया में जो ministry of finance है, एक रुपे के note, ministry of finance छाप देता है, बिट बांक की जितना भी notes छापा जाएगा, वो सब RBI ही छापेगा, तो एक तो इसका ये function है, अब पहले क्या होता था, जो notes छापे जाते थे, उसके लिए जो एक system अपनाया जाता था, उस system को हम कहते थे proportional reserve system, और अभी हम जो अपनाते हैं, उसको हम कहते हैं minimum reserve system, तो note छापने के दो तरीके, पुराने वाला नया वाला, पुराने वाला था proportional reserve system, अभी वाला है minimum reserve system, तो इसको थोड़ा सा हलका सा बस समझ लेते हैं, तो proportional reserve system में क्या होता था, कि आप जितना note छाप रहे हो, उसका एक certain percentage, जो decide किया जाएगा government के थूँ, उसका एक certain percentage, हमको gold या foreign securities के form में रखना पड़ेगा, अब वो कुछ भी हो सबता है, government जो भी decide करें, पहले 40% के आसपास रहा करता था, तो जितना आप note छाप रहे हो, उसके 40% value को आपको gold या foreign currency के form में रखना पड़ेगा, तो ये वाला system था proportional reserve system, अब इसको बंद कर दिया गया, इसको 1956 में ब minimum reserve system, जो अभी भी चलता है, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, जितना note छापा, उसका certain percentage नहीं रखते हैं, gold या foreign currency के form में, हमने पहले से सोच के रखा है कि हम एक certain value का gold और foreign currency अपने पास में रखेंगे, उसका कोई connection नहीं है कि आप कितने note छाप रहे हों से, उतना हमने minimum सोच क के रखा है कि हम इतना manage करेंगे, इतना हम रखा करेंगे, तो वो 200 crores फिलाल है, gold के form में, बांकी foreign currency के form में, इस तरह से इसको रखा जाता है, तो ये दो system थे, अभी नया वाला system हम देख रहे हैं, minimum reserve system उसको कहा जाता है, अब दूसरा function है इसका, bankers to the state, या bankers to the government हम कुछ भी कह सकते हैं, तो government का bank है central bank, इसका क्या मतलब है, तो government के जितने भी balances होंगे, government के पास जितने भी balance होंगे, वो सब वो RBI के पास में रखवाता है, और इन balances पे कोई rate of interest नहीं दिया जाता है, सरकार को, तो सरकार अपना जितना भी balance होगा, वो सब RBI के पास में रखवा देता है, इसके अलावा RBI जो होता है, वो किसी देश की सरकार को, जो पैसे मिलने होते हैं, उसको receive करता है, government के बहाफ पे, और government को जो payments करनी होती है, वो payments करता है सरकार के बहाफ पे, तो ये काम भी RBI समालता है, इनके अलावा हम देखें तो, central bank short term loans provide करता है, government को, government को अगर पैसे के जरुद हुई, तो उस time पे ये उनको short term loan provide कर देता है, इसके अलावा भी और बहुत सारे काम, हमारा RBI, government के लिए करेगा, एक और इसी के अंदर अखरम माने, जो important function है, वो function ये है कि central bank advise भी करता है, सरकार को, central bank सरकार को advise भी करता है, कई च क्या करना चाहिए, अब तीसरा function है, कि ये banker का bank है, अब इसमें बहुत साई शीज़ें आती है, तो ये bankers का bank है, इसका मतलब क्या हुआ, कि ये पहला काम तो ये करता है, कि ये bank, जो होते है, commercial bank है, वानर जीक bank है, उनके reserves को अपने पास में रखता है, जो हमने अभी पढ़ cash reserve ratio जो होता है, वो commercial bank जो होते हैं, RBI के पास में रखवाते हैं, तो वो reserve को संभालना, उसकी देखरे करना, ये RBI का काम है, तो वो reserves का custodian है, पहला काम तो इसका ये है, दूसरा काम है इसका, कि ये lender of last resort है, जो हम ये कहते हैं, lender of last resort, कि अगर जो commercial banks हैं, उनको पैसे की जूरत है, तो RBI उनको loan provide करा देता है, हमको पैसे की जरुद होती है, तो हम commercial bank के पास जाते हैं, कभी commercial bank को पैसे की जरुद हुई, तो वो RBI के पास में जाता है, तो हम इसको lender of last resort कहते हैं, इसके अलावा function होता है, clearing house, तो it also acts as clearing house, for commercial banks, तो commercial banks के लिए, ये clearing house का का काम भी कर करता है, उसके पास में हर bank account है, हर commercial bank account है, साथ में RBI के पास में हर commercial bank का reserve भी है, जो हर bank को रखवाना पड़ता है, ये दोनों चीते हैं, तो अगर ऐसा हो कि एक commercial bank को, दूसरे commercial bank को कुछ payment करना है, तो उस situation में ऐसी settlement जो है, वो RBI खुद ही कर देता है, RBI के पास में तो दोनो bank के reserves है, तो RBI एक bank के reserve को दूसरे में transfer कर देगा, अब हम जानते हैं, एक bank के reserve को खुद से ही उसको transfer कर देगा, दूसरे वाले को, अब हम जानते हैं कि जो reserve maintain करना होता है RBI के पास में, अगर मानो, ये वाला जो bank था, इसको काफी सारी payment करनी थी इस bank को, तो RBI ने इसके वाले reserve से काफी सारी payment कर दी दूसरे bank को, तो ऐसे case में इसका जो CRR था, जितना RBI के पास में maintain होना था, वो तो कम हो जाएगा, जितना होना चाहिए था, उससे कम हो जाएगा, तो ऐसे case में जो commercial bank है, उसको कहा जाता है कि वो उस कमी को, अगर किसी वज manager थी, तो ऐसे condition में वो commercial bank उस कमी को पूरा कर देगा, क्योंकि उसे उतना जितना भी decide होगा CRR, उतना रखवाना ही होगा RBI के पास में, तो अगर payments की वज़े से वो कम हो गया, तो ऐसे situation में commercial bank को, उसको वापस से manage करने को कहा जाएगा, तो ये हो गया इसका एक function, इसके अल दिया है, उसमें हम देखते है, inflation का problem आ जाता है, कई बार deflation का problem आ जाता है, और दोनों ही problem, severe problem रोजाती है, क्योंकि इससे लोगों को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे condition में हमारा जो central bank है, RBI है, वो कोशिश करेगा कि economic stability जो है, बनी रहे, आर्थिक fluctuate ना करें, कि price बहुत जादा बढ़ गए, या बहुत जादा कम हो गए, दोनों situation ही harmful है, तो ऐसा ना हो, इसकी कोशिश हमारा RBI करेगा, अब कैसे करेगा, तो वो हम पहले ही पढ़ चुके हैं, कि कुछ measures होते हैं, मातरात्मक और गुनात्मक, quantitative और qualitative, उन measures को वो का, तो एक दो अगर example को लें, तो CRR हो गया, SLR हो गया, bank rate है, repo rate, reverse repo rate, यह सारा हमने देखा हुआ है, तो यह सारे measures को वो ठीक तरह से अपनाएगा, ताकि वो inflation या deflation जैसी problem से निकल सके, economy को निकल सके, तो यह हो गया, लेगनर अफ लाजज जॉर्ट हम देख चुके हैं, क कि अगर commercial banks को कोई पैसे वाला crisis हो गया, जादा लोग पैसे निकालने आ गए, उनके पास में है नहीं, या और किसी वज़े से उसको loan की जरुत है, तो ऐसे time में, जो reserve bank है, वो उनको loan provide कर देगा, इसके अलावा इसका एक और function है, वो है exchange rate को manage करना, विनिमेदर को manage करना, त ऐसा वाला situation हो, तो RBI वापस से intervene करेगा और इसको manage करेगा, ये ठीक ठाक रहे,